बच्चों, हमने वर्णमाला पाठ में पढ़ा था कि Hindi में दो तरह के वर्ण होते हैं, एक है स्वर और दूसरा है व्यंजन। बच्चों, अब हम जानते हैं कि स्वर और व्यंजनों के मेल से शब्द कैसे बनते हैं और व्यंजनों के साथ मात्राएँ कैसी लगाई जाती हैं। तो चलो बच्चों, शुरू करते हैं फिर। बच्चों, स्वरों और व्यंजनों के मेल से शब्द बनता है, जैसे क ल कल, ग म ल आ गमला। तो इसी तरह से बच्चों, हम स्वर और व्यंजन के मेल से शब्द बनाते हैं। बच्चों, हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि Hindi भाषा में व्यंजनों के साथ स्वरों का प्रयोग मात्रा के रूप में होता है। उदाहरणों के लिए हम अगली स्लाइड देखते हैं। बच्चों, अब हम व्यंजनों पर मात्रा लगाकर शब्द बनाना सीखते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं, Hindi वर्णमाला में कुल 11 स्वर है, जो कि अ से औ तक हैं। Hindi में इन्हीं स्वरों को मात्रा के रूप प्रयोग किया जाता है। बच्चों, एक बात हमेशा ध्यान रखना, अ स्वर की कोई भी मात्रा नहीं होती। अ के बाद हमारा अगला स्वर है आ। जब क व्यंजन आ के साथ मिल जाता है तो बन जाता है का। तो इससे संबंधित शब्द है काला, काजल, काम, कान आदि। उसी तरह से बच्चों, अगला स्वर है इ। इ के साथ अगर क व्यंजन मिल जाए तो बन जाता है कि, किताब, कितना, किसान। उसी तरह से अगली स्वर जो है हमारा है ई। तो ई के साथ अगर क व्यंजन मिल जाता है तो बन जाता है की। तो इससे संबंधित शब्द है बच्चों कीमत, कील आदि। अगला स्वर है बच्चों उ। उ के साथ क व्यंजन अगर जुड़ जाए तो बन जाता है कु। तो इससे संबंधित शब्द हैं कुल, कुर्सी, कुर्ता आदि बच्चों। अगला स्वर है ऊ। ऊ के साथ क व्यंजन मिल जाए तो बन जाता है कू। इससे संबंधित कुछ शब्द हैं कूल, कूड़ा आदि।
बच्चों, यदि क व्यंजन के साथ री की मात्रा जुड़ जाए तो बन जाता है क्री। इससे संबंधित शब्द है कृष्ण, कृपा, कृप आदि। उसी तरह से बच्चों, यदि क व्यंजन पर ए की मात्रा लग जाए तो बन जाता है क, ए, के। इससे संबंधित शब्द है केला, केवल आदि। क व्यंजन पर यदि ए की मात्रा लग जाए तो बन जाता है क, ए, कै। इससे संबंधित शब्द है कैसा, कैलाश। क के साथ यदि ओ की मात्रा जुड़ जाए तो बन जाता है बच्चों क, ओ, को। इससे संबंधित शब्द है कोयल, कोमल आदि। उसी तरह से बच्चों, यदि क के साथ औ की मात्रा जुड़ जाए तो बन जाता है को। इससे संबंधित शब्द है कोआ, कोन, कौशल आदि। बच्चों, इन सभी उदाहरणों से एक बात तो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी कि Hindi वर्णमाला के सभी व्यंजनों में अस्वर मिला होता है, जैसे म जमा अ से अक्षर बनता है म, द जमा अ बन जाता है द, ल जमा अ बन जाता है ल। बच्चों, अब तक हमने मात्राओं का सही से उच्चारण करना सीखा। अब मैं आपको बताऊंगी कि मात्राओं को कैसे लिखा जाता है। शुरू करते हैं आ की मात्रा से। आ की मात्रा बच्चों हमेशा व्यंजन के बाद लगाई जाती है। जैसे यदि हमने काम शब्द लिखना है तो व्यंजन क, क एक व्यंजन है, क के बाद आ की मात्रा आई, फिर म, क आ म। तो हमेशा ध्यान रखना बच्चों, आ की मात्रा हमेशा व्यंजन के बाद लगाई जाती है, व्यंजन से पहले कभी नहीं लगाई जाती। अगला हमारी मात्रा है इ। इस मात्रा को हमेशा हम व्यंजन से पहले लगाई जाती है। जैसे कि अगर हमने लिखना हो किसान, तो हम व्यंजन से पहले इ की मात्रा लिखते हैं।
ई की मात्रा व्यंजन के बाद लगाई जाती है। जैसे कि हम दीवार शब्द में देख रहे हैं, द व्यंजन है और व्यंजन के बाद ई की मात्रा लगाई गई है। तो हमेशा याद रखना बच्चों कि ई की मात्रा व्यंजन के दाईं ओर लगाई जाती है। हमारी अगली मात्रा है बच्चों उ की मात्रा। ये मात्रा हमेशा व्यंजन के नीचे लगाई जाती है। जैसे कि गुलाब तो ग व्यंजन है और उसके नीचे हमने उ की मात्रा लगाई है। तो हमेशा ध्यान रखना बच्चों कि उ की मात्रा हमेशा व्यंजनों के नीचे लगाई जाती है। ए की मात्रा बच्चों हमेशा व्यंजन के ऊपर लगाई जाती है। जैसे कि आप देख रहे हो रेल, रेल में र व्यंजन है तो व्यंजन के ऊपर ए की मात्रा लगने पर बन जाता है र ए ल रेल। तो हमेशा ध्यान रखना बच्चों, ए की मात्रा हमेशा व्यंजन के ऊपर लगाई जाती है। अगली मात्रा है आ। ये मात्रा भी व्यंजन के ऊपर ही लगाई जाती है। जैसे कि यदि हमने लिखना हो पैसा, तो प व्यंजन है तो व्यंजन के ऊपर हमने ए की मात्रा लगाई। हमेशा ध्यान रखना बच्चों, ए और ए की मात्रा हमेशा व्यंजनों के ऊपर लगाई जाती है। बच्चों, ओ और औ की मात्रा हमेशा व्यंजनों के बाद लगाई जाती है। बच्चों, हमेशा ध्यान रखना, र के साथ उ या ऊ की मात्रा हमेशा र के बीच में लगाई जाती है। जैसे उदाहरण के तौर पर र प्लस उ बन गया रू, इससे संबंधित शब्द बन गया रुपया। उसी तरह से र प्लस ऊ बन गया रू, रूप, रूपा आदि। जब भी कभी हम वर्णों के साथ मात्राओं का प्रयोग करते हैं बच्चों, तो हमेशा हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि एक वर्ण के साथ एक समय पर एक ही मात्रा का प्रयोग होता है, एक से ज़्यादा का मात्राओं का प्रयोग कभी नहीं होता। धन्यवाद बच्चों।